Gyanvapi के ASI Survey से बौखलाए Owaisi, फिर से मस्जिद गिरने का सता रहा डर। ASI Survey को देख Owaisi का फूटा गुस्सा, Gyanvapi का बाबरी की तरह होगा हाल।
नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ प्रिया बिष्ट। अब वक्त हो चला है कैपिटल टीवी की खास पेशकश स्पेशल स्टोरी का। उत्तर प्रदेश के वाराणसी में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी कि ASI ने रविवार 6 अगस्त 2023 को तीसरे दिन भी Gyanvapi विवादित परिसर में ASI Survey का काम जारी रखा। वहीं सर्वे शाम 5 बजे तक चला। इस बीच मुस्लिम पक्ष ने सर्वेक्षण को लेकर झूठी खबरें प्रसारित किए जाने का आरोप लगाते हुए प्रक्रिया से अलग होने की धमकी दी। इस मामले पर जहां Gyanvapi के जनरल सेक्रेटरी और मुख्य इमाम मुफ्ती अब्दुल बातीन नोमानी ने औरंगजेब का बचाव करते हुए कहा कि सर्वे में त्रिशूल या हिंदू चिन्हों का मिलना औरंगजेब के सेकुलरिज्म की निशानी है। वहीं एआईएमआईएम चीफ Asaduddin Owaisi को दूसरी बाबरी नजर आ रही है और डर सता रहा है। आज इसी पर विस्तार से बात करेंगे और जानेंगे क्या चल रहा है राजनीतिक गलियारों में ASI Survey को लेकर और अब तक सर्वे में क्या-क्या सामने आया है। Gyanvapi सर्वेक्षण के इस पूरे मामले में जैसे-जैसे ASI को हिंदू मंदिर होने के प्रमाण मिल रहे हैं, वैसे-वैसे मुस्लिम पक्ष को डर सता रहा है और उनकी तरफ से धमकी और तरह-तरह के बयान सामने आ रहे हैं। वहीं हाल ही में इस पूरे मुद्दे पर जनरल सेक्रेटरी और मुख्य इमाम मुफ्ती अब्दुल बाती नुमानी का बयान सामने आया, जिसमें उन्होंने कहा कि वहां कई सालों से नमाज होती है, वो मस्जिद थी, मस्जिद है और मस्जिद ही रहेगी। नुमानी ने दावा किया कि
हमारे यहाँ इस्लाम धर्म में एक कानून बना हुआ है, किसी गैर के इबादत गाह को, और इबादत गाह तो बहुत बड़ी चीज़ हो गई, किसी गैर के मकान पर भी नाजायज़ जबरन कब्जा करके मस्जिद बना दी जाए तो उसे हम मस्जिद नहीं मानते और उसमें नमाज पढ़ना सही नहीं माना जाता है। वहाँ मंदिर होने का, ढांचे को गिराकर मस्जिद बनाने का कोई सवाल ही नहीं है। अगर उनकी आशंका है तो सर्वे रिपोर्ट आने दीजिए।
जहां एक तरफ हिंदू पक्ष का दावा है कि हिंदुओं के मंदिर को तोड़कर वहां पर मस्जिद बनाया गया है, जिस पर काफी समय से विवाद चल रहा था। इसी को लेकर Gyanvapi का ASI Survey कराया जा रहा है, जिस पर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने Gyanvapi परिसर का ASI की ओर से सर्वेक्षण कराए जाने के वाराणसी जिला अदालत के फैसले को चुनौती देने वाली अंजुमन इंतजामिया मस्जिद कमेटी की याचिका गुरुवार को खारिज कर दी थी। वाराणसी की जिला अदालत के 21 जुलाई के एक आदेश में शहर में स्थित Gyanvapi परिसर का सर्वेक्षण भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी कि ASI से कराने का आदेश दिया गया। अपने 16 पन्नों के आदेश में अदालत ने कहा कि इस अदालत के विचार में प्रस्तावित वैज्ञानिक सर्वेक्षण न्यायहित में आवश्यक है। इससे वादी और प्रतिवादी दोनों लाभान्वित होंगे और निचली अदालत को निर्णय करने में मदद मिलेगी। वहीं जब से ASI Survey का आदेश आया है तभी से मुस्लिम पक्ष में हलचल मची है, जिस पर अब नोमानी ने हिंदुओं के वहां मंदिर होने और उसे तोड़कर विवादित ढांचा बनाने की बात पर कहा है कि
उनका दावा है तो उन्होंने अपनी संतुष्टि के लिए ASI के सर्वे की बात की है। कोर्ट ने उनकी बात मानी है, ठीक है, हमारे हिसाब से तो वह मस्जिद है, कोई ऐसी चीज़ है तो देखते हैं कि ASI के रिपोर्ट में क्या आता है। ऐसा हो ही नहीं सकता, इस्लाम में इस तरीके का कोई नियम ही नहीं है। ये औरंगज़ेब की बनाई गई मस्जिद है, औरंगज़ेब से तो ख़ास तौर पर इस तरीके का उम्मीद नहीं रखी जा सकती है। औरंगज़ेब का मामला बहुत अलग था, वो बहुत ही ज़्यादा मजहबी थे, तो उनसे कतई उम्मीद नहीं रखी जा सकती कि वो मंदिर को ढहाकर मस्जिद बनवा दे। अलबत्ता उन्होंने मस्जिदों के साथ-साथ मठों को ज़मीनें दी हैं, मंदिरों को ज़मीनें दी हैं। आज भी बनारस में बड़े-बड़े मठों में आप औरंगज़ेब का फरमान देख सकते हैं।
वहीं उत्तर प्रदेश में Gyanvapi परिसर के सर्वे का काम लगातार जारी है। वहीं पिछले तीन दिन में टीम ने Gyanvapi परिसर में सर्वे का काम शुरू करने के साथ-साथ कई चीजों को बरामद भी किया। सर्वे के दौरान सभी पहलुओं की जानकारी को इकट्ठा किया गया। सर्वे में मुस्लिम पक्ष की ओर से भी प्रतिनिधि ने भाग लिया। तहखाने का दरवाजा खुला और सर्वे टीम भीतर पहुंची। सर्वे के दौरान मस्जिद परिसर के भीतर करीब इकसठ लोग मौजूद रहे। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की टीम के साथ-साथ हिंदू पक्षकार, हिंदू पक्ष के वकील, मुस्लिम पक्ष के प्रतिनिधि शामिल रहे। एक दिन करीब साढ़े चार घंटे के सर्वे के दौरान हिंदू पक्ष की ओर से कई महत्वपूर्ण चीजें मिलने का दावा किया गया। इसमें एक खंडित मूर्ति, त्रिशूल, स्वास्तिक, घंटा और फूल के निशान मिलने का दावा है, जिस पर नोमानी ने कहा है कि
जिस किसी पत्थर में कुछ ऐसा निशान दिख रहा है, फोटोग्राफ में ऐसा लगता हो कि त्रिशूल का निशान बना हो या स्वास्तिक का निशान हो, तो ये सबूत हैं कि उनके अंदर सेकुलरिज्म था। वो अपने साथ हिंदू भाइयों के तमाम मजहबों को साथ लेकर चलते थे। यही वजह है कि वो मुसलमान होकर भी इस मुल्क में आए और उन्होंने 800 साल तक इतने बड़े मुल्क में हुकूमत की।
ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन यानी कि एआईएमआईएम नेता Asaduddin Owaisi ने भी Gyanvapi सर्वे को लेकर शनिवार 5 अगस्त 2023 को कहा कि उन्हें आशंका है कि कहीं दूसरा बाबरी ना हो जाए। साथ ही Owaisi ने कहा कि ASI की सर्वे रिपोर्ट आने के बाद बीजेपी आरएसएस नैरेटिव सेट करेंगे, फिर क्या होगा आप जानते हैं।
23 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को जब बाबरी मस्जिद में मूर्तियां रखी गई तो नमाज बंद हो गई, हम मस्जिद से महरूम हो गए। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे को शिलान्यास की अनुमति दी गई और मस्जिद चली गई। हमें डर है कि ASI की रिपोर्ट आने के बाद दूसरा बाबरी मस्जिद ना हो जाए।
Owaisi के बयान से साफ लग रहा है कि वो इस सर्वे से डर गए हैं। वहीं बीते दिनों उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सर्वे से पहले इस मुद्दे पर अपना बड़ा बयान दिया था, जिसने बौखलाए विरोधियों के घावों में नमक डालने का काम किया। पहले से मुस्लिम पक्ष इस सर्वे से भड़का हुआ है और ऊपर से सीएम योगी के दमदार बयान ने विरोधियों के होश उड़ा दिए। सीएम योगी ने कहा था कि
अगर Gyanvapi को मस्जिद कहोगे तो विवाद तो खड़ा ही होगा। भगवान ने जिसको दृष्टि दी है तो उसे ये क्यों नहीं दिख रहा है कि एक मस्जिद में त्रिशूल क्या कर रहा है? हमने तो नहीं रखा। इतना ही नहीं, ज्योतिर्लिंग के साथ देवताओं की प्रतिमाएं हैं। ये स्वयं साक्षी हैं कि उस स्थल की। मुझे लगता है मुस्लिम समाज को स्वयं इस ऐतिहासिक गलती के लिए आगे आना चाहिए और इसका समाधान करना चाहिए।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के इसी बयान ने उस मुद्दे की गर्मी को और बढ़ा दिया। एक एक कर विपक्षी दलों के वार शुरू हो गए थे और उसी के साथ शुरू हुए बीजेपी के पलटवार। जहां सीएम योगी को विपक्षी नेताओं ने घेरना शुरू किया तो बीजेपी के नेताओं ने विपक्षियों को भी आड़े हाथ लिया और उनकी बोलती बंद कर दी। और अब सीएम के इसी बयान पर भड़के Owaisi ने कहा है कि
सर्वे के बाद मस्जिद का रिलीजियस कैरेक्टर रहेगा या चेंज होगा? क्या नमाज बंद होगी? तकलीफ है कि मुख्यमंत्री आदेश आने से पहले ही तरफदारी कर रहे हैं।
Owaisi की बातों से उनका डर साफ झलक रहा है। उनको अभी से ये चिंता सता रही है कि सर्वे के बाद क्या होगा। उनके जहन में ऐसे ही न जाने कितने सवाल घूम रहे होंगे, जिन सवालों ने Owaisi की नींद उड़ा दी होगी। खैर, Gyanvapi का ASI Survey दिन के साथ चल रहा है। सर्वे में कई चीजें बाहर आ रही हैं जो मंदिर के प्रमाण दे रही हैं। वहीं अभी ये सर्वे शुरू हुई हुआ है। अभी तो ASI Survey का काम चार हफ्तों तक चलेगा, तो और क्या-क्या मिल सकता है इस बात का अंदाजा लगाया जा सकता है। बहरहाल मुस्लिम पक्ष की तरफ से डर साफ झलक रहा है। वहीं हिंदू पक्ष के भी कई बड़े दावे हैं जिस पर कंफर्मेशन आना अभी बाकी है। स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. धन्यवाद।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूँ। मैं लोगों के बीच रहता हूँ, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूँ। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूँ। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूँ। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV Uttar Pradesh.